महीनों सड़कें रोक कर रखना, अव्यवस्था एवं अलगाव पैदा कर देना, दूसरे नागरिकों की सुरक्षा खतरे में डाल देना, भीड़ एवं हत्या तथा सड़क की ताकत के बल पर जबरदस्ती अपनी बात मनवाना क्या संविधान सम्मत है? अगर यह सब करने वाले संविधान समर्थक हैं तो samvidhan virodhi कौन है? हमें संविधान के सच्चे रक्षक एवं विरोधियों की पहचान करनी होगी, तभी संविधान अपने उद्देश्यों की पूर्ति कर पाएगा। आज अपने आप को संविधान का सबसे बड़ा हितैषी दिखाने की कोशिश करने वाले कम्युनिस्ट दूसरी पार्टियों के नेता समय समय पे अपने वक्तव्यों द्वारा samvidhan virodhi अपनी मानसिकता का प्रदर्शन करते रहे हैं। 4 जून 1985 को केरल उच्च न्यायालय में कांग्रेस के नेता केसी चांडी ने सीपीएम नेता तत्कालीन केरल सरकार में मंत्री आर बालाकृष्णन पिल्लई के खिलाफ मुकदमा दायर करते हुए आरोप लगाया था कि 25 मई 1985 को उन्होंने केरल के लोगों को आतंकवाद के लिए भड़काया तथा पंजाब मॉडल के तर्ज पर केंद्र सरकार के खिलाफ युद्ध छेड़ने के लिए उकसाया। वर्ष 2022 में कम्युनिस्ट पार्टी के नेता साजी चेरियन ने samvidhan virodhi बयान देते हुए भारतीय संविधान को शोषण का पोषक बताया था, जिसके बाद उन्हें केरल की पिनराई विजयन की सरकार से इस्तीफा देना पड़ा। इसी तरह इस वर्ष फरवरी में तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने नए संविधान की वकालत करते हुए अपना samvidhan virodhi चेहरा उजागर किया था।